बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम लेसन नंबर थ्री सीखेंगे और इसके अंदर हम अल्फ़ाबेट्स की शेप बनाना सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। बेसिक स्ट्रोक्स जो कि हमने पिछले लेसन में सीखे थे वो नाइन थे या इलेवन थे? Eleven. Three four five six seven eight nine ten eleven. ये one two three four five six seven eight nine ten eleven. ये टोटल इलेवन शेप्स हैं। इन्हीं बेसिक स्ट्रोक्स को यूज़ करके हम सारे के सारे अल्फ़ाबेट्स को बनाना सीखेंगे। तो शुरू करते हैं। ये एक गेम की तरह है, मैं आपसे भी पूछूंगा बीच बीच में, आपने मुझे बताना होगा। सबसे पहले हमने ए लिखना है, तो इसमें शेप नंबर एट सबसे पहले लिखेंगे, एक इलिप्टिकल एग शेप, और उसके बाद शेप नंबर सिक्स, ये ए बन जाएगा। उसके बाद शेप नंबर टू और साथ में शेप नंबर सिक्स, सिक्स या एट, एट, बी हो गया। बी इस तरह का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके अलावा इस तरह का बी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एल वाली शेप बनाएंगे और इसको आगे से कर्व कर देंगे, कर्व। ये वाला बी भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये वाला करें मेरे ख्याल से ज़्यादा बेहतर है, बाकी आपकी चॉइस है, ये भी कर सकते हैं। उसके बाद है सी। ये जो शेप नंबर एट है ये हम हाफ बनाएंगे तो ये सी बन जाएगा। डी, उसमें शेप नंबर एट बनाएंगे और साथ में ये एल की तरह की शेप इस तरह से, ये स्लांटिंग लाइन और नीचे से कर्व, ये डी बन जाएगा। उसके बाद है ई। ई में हम एक वेव बनाएंगे और साथ में सी डाल देंगे तो ये ई हो जाएगा। विड्थ कम रखनी है, कोशिश करनी है कि अल्फ़ाबेट्स की विड्थ कम रखनी है। दो तीन मिस्टेक सुन लें। बच्चे क्या करते हैं, ए कर्सिव में लिखेंगे, बी सीधा लिख देंगे, फिर सी कर्सिव में लिखेंगे, डी सीधा लिखेंगे। ये मिस्टेक है, एंगल नहीं ख़राब करना। दूसरा साइज़ बराबर रखेंगे, जितना साइज़ ए के सर्कल का होगा उतना ही साइज़ बी के सर्कल का होगा। इनको ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे, बराबर बनाएंगे आपस में। ऐसे ही सी का साइज़ भी इनके बराबर होगा। अब देखिए एफ, एफ में शेप नंबर इलेवन और अब इसको ऊपर ले जाएंगे और फिर इसको आगे ले जाएंगे इस तरह से, ये एफ बन जाएगा। दोबारा देखिए, शेप नंबर इलेवन, फिर इसको ऊपर ले जाएंगे और फिर आगे ले जाएंगे, ये एफ बन जाएगा। उसके बाद है जी, शेप नंबर एट और साथ में शेप नंबर टेन, ये जी बन जाएगा। दो लाइनों के मिडल तक जाएंगे। जी के बाद एच, उसके बाद एच कैसे बनाएंगे, उसमें यही जो इलेवन वाली शेप है इसको अपर थ्री लाइंस तक रखेंगे, ऐसे है तो ये फोर लाइंस में, लेकिन हमने इसको अपर थ्री लाइंस में रखना है और साथ में शेप नंबर सेवन अटैच करेंगे, ये एच हो जाएगा। उसके बाद है आई, आई में शेप नंबर सिक्स डालेंगे और उसके ऊपर डॉट डाल देंगे तो ये आई हो जाएगा। जे, शेप नंबर टेन से पहले एक छोटी सी हुक लगा के शेप नंबर टेन, लाइन को टच करते ही ऊपर उठ जाएंगे और इसकी ये चौड़ाई कम रखेंगे यहाँ से, ये जे। उसके बाद है के, उसमें फिर ये शेप नंबर इलेवन ऊपर वाली तीन लाइनों में लिखेंगे इस तरह से। उसके बाद इसको दो तरह से आप बना सकते हैं, यहाँ पर एक छोटा सा सर्कल बनाए और टिक का निशान बना दें। ये वाला के भी लिख सकते हैं, दूसरा के भी लिख सकते हैं। उसमें क्या करेंगे, यही इलेवन वाली शेप बनाकर उसके बाद एक स्लांटिंग लाइन और इसको टिक का निशान, गुड का निशान जो लगाते हैं वो नीचे ड्रॉ कर देंगे, तो ये भी के लिख सकते हैं। उसके बाद है L, L shape number nine लिख देंगे सिंपल, तो ये हमारा एल हो जाएगा। आज के लिए हमारे यही अल्फ़ाबेट्स हैं। इंशाअल्लाह ताला अगले लेसन में हम बकिया जो अल्फ़ाबेट्स हैं वो सीखेंगे। तो इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में मुलाकात होगी।